शेर की माँ बकरी बकरी ने शेर के बच्चे को कैसे पाला? एक बार की बात है, बकरी अपने बच्चे के साथ घूमती घूमती एक जंगल में घुस गई थी और वो बकरी अपने बच्चे के साथ चलती चली जा रही थी और तभी उसे रास्ते में शेरनी मिल जाती है और बकरी से बोलती है,
अरे वाह, इतना अच्छा भोजन मिला है आज तो। बकरी और मेमना साथ में हैं। पहले किसे खाऊं? मेमने को ही खा लेती हूँ। और बहुत ही स्वादिष्ट लग रहा है और इसका नरम नरम मांस तो आहा, देखते ही मुंह में पानी आ रहा है।
और शेरनी की बात सुनकर बकरी बोलती है,
अरे नहीं नहीं, मेरे बच्चे को मत खाओ, तुम चाहो तो मुझे खा लो, मेरे बच्चे को छोड़ दो।
और बकरी की बात सुनकर मेमना शेर से बोलता है,
अरे नहीं नहीं, तुम मेरी माँ को मत खाओ, अभी अभी तो मैं दुनिया में आया हूँ, मैं अपनी माँ के बिना नहीं रह पाऊंगा, कृपया करके हमें छोड़ दो प्लीज।
बकरी और बकरी के बच्चे की बातें पास में खड़ा शेरनी का बच्चा भी सुन रहा था, तो तभी वो बोलता है,
माँ, तुम इन जानवरों को क्यों खाना चाहती हो? छोड़ दो इनको। बेटा, अगर मैं इनको छोड़ दूं तो हम भूखे रह जाएंगे। नहीं माँ, मुझे भूख नहीं लग रही है। अगर मुझे कोई आके मार डालेगा तो तुम्हें कैसा लगेगा माँ? माँ, तुम इसके छोटे से बच्चे को उसकी माँ से क्यों छीन रही हो?
शेरनी अपने बच्चे की बात सुनकर उसके दिल में दया आ जाती है और वो कुछ दिन के लिए अपने साथ ही रख लेती है। और एक दिन अचानक से शेरनी की तबीयत खराब होने की वजह से शेरनी मर जाती है और शेरनी का बच्चा उसके पास बैठकर रो रहा था। तभी बकरी कहती है,
बेटा, आज से तुम्हारी माँ मैं हूँ, तुम मत रो, अब हम यहाँ नहीं रहेंगे और हम यहाँ से कहीं दूर चले जाएंगे।
और शेरनी के मरने के बाद वो बकरी उस बच्चे को भी अपने साथ ले जाती है और इस जंगल से दूसरे जंगल की ओर चल देते हैं। और शेरनी का बच्चा भी बकरी को अपनी माँ कहकर बुलाने लगा और इसी तरह समय बीत जाता है। और एक दिन शेरनी का बच्चा और मेमना खाना खा रहे थे, तो तभी मेमना बोलता है,
अरे अरे क्या हुआ, तुम खाना क्यों नहीं खा रहे हो? तुम मुझे क्यों देख रहे हो? तुम पहले खा लो, मैं बड़ा हूँ ना, तो मैं तुम्हारा ख्याल रखूंगा।
और बकरी ये देखकर बहुत खुश होती है।
तुम दोनों एक दूसरे का इसी तरह ख्याल।
और इसी तरह एक दिन शेरनी का बच्चा बोलता है,
सुनो माँ, वो जरा हम दोनों जरा जंगल घूम कर आते हैं। ठीक है, पर तुम दोनों एक दूसरे का अच्छे से ख्याल रखना।
और फिर वो दोनों जंगल की तरफ घूमने के लिए निकल पड़ते हैं और मेमना बहुत खुशी से घूम रहा होता है। और घूमते घूमते शेर थोड़ी आगे निकल जाता है और मेमने का बच्चा कुछ खाने लगता है। और अचानक से कहीं से वहाँ पर एक गीदड़ आ जाता है और वो कहता है,
अरे वाह मेमना, आज तो मजा ही आ जाएगा।
और इतना कहकर मेमने के पास गीदड़ धीरे धीरे पहुंचता है और मेमना अपना खाना खाने में व्यस्त होता है और गीदड़ अपनी भूख मिटाने के लिए मेमने के पीछे से जाता है। और जब मेमने के सामने गीदड़ आता है और गीदड़ को मेमना देखता है और वो घबरा जाता है।
बचाओ बचाओ, ये गीदड़ मुझे खा जाएगा, बचाओ।
और शेरनी के बच्चे को जैसे ही आवाज़ आती है तो वो गीदड़ को जान से मार देता है और बकरी का बच्चा ये सब देखकर घबरा जाता है और वो भागने लगता है। और तभी मेमने के पीछे भी शेरनी का बच्चा भागने लगता है और इधर बकरी का बच्चा अपनी माँ को आवाज़ देता हुआ भागते हुए आता है और पीछे से शेरनी का बच्चा भी भागते हुए आता है तो बकरी देखकर हैरान हो जाती है। और तभी बकरी अपने बच्चे से बिना कुछ पूछे ही शेर के बच्चे से कहती है,
आखिर तुमने अपना रंग दिखा ही दिया ना। मैंने तुम्हारी माँ के मरने के बाद बचपन से तुम्हें कितने प्यार से पाला था, अपने बच्चे की तरह ही पाला था तुम्हें, और तुम मेरे बच्चे को खाने चले हो।
और इस तरह वो बकरी बिना कोई सच्चाई जाने शेरनी के बच्चे को बहुत डांटती है और फिर कहती है,
चले जाओ यहाँ से, आज से मैं तुम्हारी माँ नहीं हूँ।
और शेरनी का बच्चा अपनी माँ से बिना कुछ बोले ही वहाँ से जाने लगा। तभी मेमना बोलता है,
अरे रुको भाई रुको, हमको छोड़कर मत जाओ।
और तभी वो मेमना अपनी माँ को सब कुछ बता देता है कि कैसे उस शेरनी के बच्चे ने उस गीदड़ से इसकी जान बचाई। और तभी अपने बच्चे की बात सुनकर बकरी कहती है,
मुझे माफ़ कर दो बेटा, मुझसे बहुत बड़ी भूल हो गई। और जिस तरह से मेरा बच्चा मेरे पास भागते हुए आया और पीछे से तुम, तो देखकर मैं घबरा गई और मुझे सच्चाई का पता नहीं था। मुझे माफ़ कर दो बेटा।
और फिर से बकरी मेमने का बच्चा एक साथ मिलकर रहने लगते हैं। आपको हमारी कहानियाँ कैसी लगती हैं, लाइक करके ज़रूर बताएं और सब्सक्राइब ज़रूर करें।